हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं CDSL stock को। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन होगा, बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से इस चार्ट को मैं आपको समझाऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए डायरेक्टली हम लोग चार्ट्स की एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो, हम लोग डेली टाइम फ्रेम के चार्ट की एनालिसिस करेंगे और इस चार्ट के अंदर बहुत की इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जो कि ऑलरेडी यहाँ पर मार्क किए हुए हैं। मैंने आपके साथ ये लेवल्स पहले भी शेयर किए हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिमांड इस स्टॉक से रिलेटेड आ रही थी, तो इस स्टॉक को हम लोग फिर से कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आपके पास भी CDSL का स्टॉक है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बता दीजिएगा कि आपने इस स्टॉक को किस प्राइस पर बाई करके रखा हुआ है। अब अगर हम लोग CDSL के चार्ट को देखेंगे तो आप इसमें क्लियरली देख सकते हो कि बहुत प्यार से इस चार्ट में आपको एक अपवर्ड रैली काफ़ी समय तक देखने को मिली, लेकिन अब ये स्टॉक ऊपर से नीचे की तरफ घूम के आना स्टार्ट कर चुका है। अब स्टॉक में आपको कुछ इस टाइप का प्राइस एक्शन मोमेंटम देखने को मिल रहा है और स्टॉक अभी के समय में ये वाला जो आप जोन देख रहे हो यहाँ पर इस एरिया में कहीं कंसोलिडेट कर रहा है। यहाँ पर आपको मैंने कुछ लाइंस भी मार्क करके रखी हैं, इन लाइंस का और ये जो लेवल्स हैं इनके बारे में भी अभी डिटेल में समझाऊंगा, लेकिन अभी आपको चार्ट का बेसिक कॉन्सेप्ट समझना है कि चार्ट में आपने क्या देखा, एक बहुत शानदार अपवर्ड रैली देखी, इसके बाद स्टॉक के अंदर करेक्शन देखने को मिल रहा है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब इस तरह की अपवर्ड रैली सडन मिलती है तो स्टॉक कुछ ना कुछ करेक्शन ज़रूर दिखाता ही है। ऐसा तो नहीं है कि स्टॉक डायरेक्टली आसमान में उड़ के चला जाएगा, तो इसलिए कुछ प्रॉफिट बुकिंग बनती ही बनती है। लेकिन ये प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक बनेगी, क्या स्टॉक क्रैश हो जाएगा या वापस से ऊपर के लेवल्स पर 1500 1700 के लेवल्स पर जाएगा, कब जाएगा, इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन करने से पहले कुछ लेवल्स को हम लोग डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे, जो एरिया मैं मार्क करके रख रहा हूँ, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक में बहुत शानदार रैली आपको इस पॉइंट से, इस पॉइंट से ये वाला जो जोन है इस जोन से यहाँ तक देखने को मिली। और ये जो लेवल था, ये लेवल करीब करीब 1500 से 1600 रुपये के आसपास का लेवल हमने इस स्टॉक के अंदर देख लिया था। अब ये लेवल 1600 का है, मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ। और ये तेज़ी हमने कहाँ से देखी थी, 1015 रुपये के पास से। 1015 से स्टॉक में हमने सीधे सीधे रैली देखी 1600 रुपये तक। अब 1600 रुपये जाने के बाद स्टॉक में वापस से एक मैसिव करेक्शन देखने को मिला और स्टॉक का प्राइस हमें फॉल होते हुए देखने को कहाँ तक मिल गया, ग्यारह सौ पचास रुपये तक। चलो ठीक है, मैंने जैसे कि आपको बताया कि स्टॉक के अंदर जब फास्ट रैली होती है तो फास्ट प्रॉफिट बुकिंग भी होती है। एग्जैक्टली वही चीज़ आपने यहाँ से देखा कि स्टॉक बहुत तेज़ी से ऊपर गया और उतनी ही तेज़ी से वापस नीचे भी आ गया। लेकिन नीचे आने के बाद स्टॉक क्या ख़राब हो गया? नहीं, स्टॉक में आप देख सकते हो फिर इस तरह की रैली हुई, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर इस तरह की रैली हुई, फिर स्टॉक नीचे आया।
फिर इस तरह की रैली हुई, फिर नीचे आया और फिर इस तरह की रैली हुई, फिर नीचे आया। तो अब आपके दिमाग में एक चीज़ तो समझ में आ गया होगा कि ये मार्केट का पैटर्न है, स्टॉक का प्राइस ऊपर जाएगा, फिर प्रॉफिट बुक होगा, नीचे आएगा। अब इसमें आपके लिए समझदारी वाली चीज़ कब होगी कि कभी भी स्टॉक ऐसे ऊपर की तरफ जाए तो आपको ऊपर पे अगर जिनको शॉर्ट टर्म का स्विंग प्ले करना है वो यहाँ पर क्या करने के बारे में प्लान करेंगे, सेल करने के बारे में, और नीचे के लेवल्स पर क्या करने के बारे में प्लान करेंगे, बाई करने के बारे में। तो इस तरह से आपके प्रॉफिट्स बनेंगे। लेकिन इसको आपको पहचानना कैसे है, यहाँ पर अगर आप देखते इस चार्ट पर तो बहुत क्लियर सिंपल सा आपके लिए एक ट्रेंड लाइन फॉलो हो रहा था और इस ट्रेंड लाइन पर जिसने जिसने बाई किया होता सबके बहुत शानदार प्रॉफिट बन ही गए होते। अब अभी के समय में भी अगर आप देखोगे तो ये मैं क्यों समझा रहा हूँ, इसके पीछे का लॉजिक समझो। ये वाला जो एरिया जो अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ इतनी देर से, ऐसा ही कुछ पैटर्न इस जगह पर आपको देखने को मिल रहा होगा। अब समझ में आया होगा आपको कि मैं क्यों इतना टाइम पीछे के चार्ट्स पर दे रहा हूँ। चार्ट्स में साइकिल होती है, वो साइकिल हमेशा मूव करती रहती है और वैसा ही पैटर्न बनाती रहती है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो चार्ट में आपको क्या देखने को मिल रहा है, स्टॉक ऊपर गया, प्रॉफिट बुक होकर के नीचे आ गया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, फिर ऊपर गया एंड फिर नीचे आ रहा है। अभी एक चीज़ और ध्यान देना, अभी मैंने सिर्फ पैटर्न की बात की, अब मैं लेवल की बात करता हूँ। ये वाला एरिया आप ध्यान से मार्क करके रखो, यहाँ जहाँ मैंने सर्किल बनाया है, ये वाला एरिया आप ध्यान से मार्क करके रखो जहाँ मैंने सर्किल बनाया है। अब इन दोनों सर्किल के, ये जो ये वाला सर्किल है, ये वाला एंड ये वाला सर्किल है, इन दोनों सर्किल के अगर मैं लेवल्स की बात करूँ, यहाँ पर मैं मार्क कर लेता हूँ, इनके लेवल्स की बात करूँ तो ये अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो लेवल निकल के आ रहा है ये आ रहा है 1150 का, ग्यारह सौ तिरपन है, हम लोग दो तीन रुपये ऊपर नीचे मान लेते हैं, ग्यारह सौ पचास रुपये का ये लेवल है। अब यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है ये भी समझो, स्टॉक का प्राइस यहाँ से क्या हुआ, ध्यान से देखना, यहाँ से ऊपर गया, नीचे आ गया। अगेन आप देखो यहाँ पर ये वाला जो एरिया है यहीं पर आपको क्या देखने को मिला, रेजिस्टेंस, यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस, यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस, यहाँ पर ये जो ब्लू कलर का सर्किल है, ये वाला, ये ब्लू कलर का सर्किल है, यहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिला, रेजिस्टेंस देखने को मिला। ये रेजिस्टेंस क्या पीछे अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या कभी सपोर्ट की तरह एक्ट किया था? यहाँ पर आपको देखने को क्लियरली मिल रहा होगा कि ये जो एरिया है यहाँ पर ये रेजिस्टेंस सपोर्ट की तरह एक्ट किया था। लेकिन अब यहाँ पर क्या जैसे ही स्टॉक पहुँचता है वहाँ आपको क्या देखने को मिलता है, वहाँ आपको देखने को मिलता है रेजिस्टेंस। अब ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि कभी भी सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो वो क्या काम करने लगता है, जैसे सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो फिर वो स्टॉक के लिए एक रेजिस्टेंस की तरह काम करना स्टार्ट कर देता है। अब जब तक हम लोग उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर निकल के ट्रेड करना नहीं स्टार्ट करते तब तक स्टॉक के अंदर हमें तेज़ी देखने को नहीं मिलती है।
ये है सिंपल सा कॉन्सेप्ट। तो अब हमें इस स्टॉक के अंदर क्या करना चाहिए, क्या लेवल्स निकल के आ रहे हैं जहां पर हमें बाई करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल तो यही है कि हमें इस स्टॉक के अंदर बाइंग और एवरेज के बारे में कब प्लान करना है, क्योंकि काफ़ी लोग इस स्टॉक में ऊपर के लेवल्स पर फंसे हुए हैं और उनके लिए इस स्टॉक के अंदर बाइंग और एवरेजिंग करने का बहुत सही मौका हो सकता है। ये मैं ये नहीं कह रहा कि यही सही मौका है, हो सकता है ये, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट होकर के ट्रेड लेना है। क्यों लेना है, इसके पीछे भी लॉजिक समझाता हूँ। अब इन सारी चीज़ों को हटा करके हम लोग सीधे सीधे चार्ट में अभी के समय में जो लेवल्स बन रहे हैं उनके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम लोग चार्ट को थोड़ा सा जूम कर लिए हैं। अब जूम करने के बाद यहाँ पर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि कैसे स्टॉक का प्राइस रेजिस्टेंस ले रहा है, 1150 का जो लेवल है यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, ये सारी चीज़ों से आप लोग एग्री कर रहे होगे। लेकिन यहाँ पर मैंने दो ब्लैक कलर की लाइन भी मार्क की है, इनका भी इंपॉर्टेंस समझ लो। ये वाली जो ब्लैक कलर की लाइन है ऊपर की तरफ है, इसका मतलब ये रेजिस्टेंस है। ये वाली भी ब्लैक कलर की लाइन ऊपर की तरफ है, इसका मतलब ये भी क्या है, एक रेजिस्टेंस लाइन है। अब दो रेजिस्टेंस लाइन आपको दिखाई दे रही है, इनमें रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ पर देखने को मिला है, पहले इसकी बात कर लेते हैं ऊपर वाली लाइन की। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिला, आर वन मार्क करते हैं, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस, इसको are to mark करते हैं। इसके बाद स्टॉक सीधे फॉलो करके यहाँ पर अभी रिसेंट में आपने रेजिस्टेंस देखा और इसको हम लोग आर थ्री मार्क करते हैं। इन तीनों जगह आपने रेजिस्टेंस देखा एंड अब हम लोग रेजिस्टेंस ये जो दूसरी लाइन है इसमें देखते हैं। यहाँ पर आप देखो इस जगह पर रेजिस्टेंस वन मिला हमें आर वन, यहाँ पर आप देखो सेकेंड रेजिस्टेंस आपको देखने को मिला are to, and यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको आर थ्री देखने को मिला है, आर थ्री थर्ड रेजिस्टेंस। अब आप क्लियरली देख करके समझ गए होंगे कि ये दोनों रेजिस्टेंस लाइन है और यहाँ पर भी आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो मैंने नीचे लाइन मार्क की है ये क्या है, एक सपोर्ट लाइन है। यहाँ पर आपका एस वन है सपोर्ट वन, यहाँ पर आपका सपोर्ट टू। अब कितना रिस्की मामला है ये आपको यही देख करके समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आप देखो एस थ्री है, सपोर्ट थ्री है, यहाँ पर आपका सपोर्ट फोर है, काफ़ी सारी पोजीशंस नीचे बनना स्टार्ट हो चुकी हैं। ये आपका एस फाइव है, सपोर्ट फाइव। अब स्टॉक बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करो, अगर यहाँ से इस जगह पर वापस आता है, मतलब अपने सपोर्ट लाइन के लिए, ये जो सपोर्ट लाइन मैंने मार्क की है, अगर स्टॉक का प्राइस अपने सपोर्ट की तरफ बढ़ता है और सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है, तो जिन लोगों ने S one, S two, S three, S four, S five support one two three four five पर पोजीशंस बनाई हैं, वो लोग इमीडिएट बेसिस पे इस स्टॉक में से क्या करेंगे, एग्जिट प्लान करेंगे। क्यों एग्जिट प्लान करेंगे उसके पीछे का लॉजिक समझो, क्योंकि ये सपोर्ट लाइन है और जब कभी भी सपोर्ट लाइन ब्रेक होगी, ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी, अपने आप काफ़ी लोगों के स्टॉप लॉसेस हिट होंगे और स्टॉक का प्राइस सडनली क्या होगा, फॉल करेगा।
अब इस फॉल का, इस फॉल का आपको ये जानना इंपॉर्टेंट है कि इस फॉल का आप फ़ायदा कैसे उठा सकते हो। अब अगर यहाँ से स्टॉक का प्राइस फॉल करता है तो आपको क्या करना है, पोजीशंस बनाने के बारे में सोचना है, ना कि सेल करने के बारे में। कहाँ पर पोजीशंस बनाने के बारे में सोचना है वो लेवल्स आप ध्यान से नोट कर लो। और यहाँ पर आपको क्या करना है, बाइंग प्लान करना है। बाइंग एरिया मैं आपके लिए बता देता हूँ। सबसे पहला आपको इंस्टॉलमेंट लगाना है एक हज़ार चौदह रुपये के पास में। पहला आपके लिए बेस्ट बाइंग पोजीशन है एक हज़ार चौदह रुपये का। सेकंड बेस्ट बाइंग पोजीशन इस स्टॉक के अंदर है नाइन फोर्टी नाइन, नौ सौ उनचास रुपये का। और अब एक चीज़ और ध्यान रखो कि अगर इन लेवल्स पर आपको ये स्टॉक मिल जाता है तो आपको बाइंग करना है, लेकिन इन केस इसके नीचे जो लोग स्विंग प्ले करते हैं उनके लिए बता रहा हूँ, इन केस आपको एक लेवल बता रहा हूँ नौ सौ रुपये का। अब नौ सौ रुपये में थोड़ा सा बफर दे करके लगाना स्टॉप लॉस, क्योंकि इस लेवल के नीचे अगर ये स्टॉक फॉल करता है तो ये स्टॉक आपको और भी ज़्यादा गिरते हुए देखने को मिल सकता है। जिनका लॉन्ग टर्म का व्यू है वो इस स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं, लेकिन जिनका शॉर्ट टर्म का व्यू है, जिनको इतना ज़्यादा रिस्की मामला नहीं प्ले करना है, सिर्फ स्विंग प्ले करना है, वो लोग स्टॉप लॉस डाल के चल सकते हैं। कितने रुपए का? केवल और केवल नौ सौ रुपये का। नौ सौ रुपये में एक दो रुपये का बफर लगा करके स्टॉप लॉस डालिएगा। और यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया कि जो रिस्की मैटर मैं आपको कह रहा हूँ वो क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जिन लोगों ने नीचे के लेवल्स पर एंट्री बना ली है उनके स्टॉप लॉसेस जब ट्रिगर होंगे ना तो स्टॉक का प्राइस बहुत तेज़ी से फॉल करेगा। लेकिन आपको एक चीज़ और बता दूँ कि ये मैंने केवल और केवल डिस्कस किया उस चीज़ के बारे में जहाँ पर हम लोग फॉल डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन यहाँ से हमें एक फास्ट अपवर्ड मूव भी देखने को मिल सकता है। अब ये कैसे देखने को मिलेगा ये भी समझो। चार्ट का पैटर्न आपको क्लियरली बता रहा है कि हमने नीचे सपोर्ट्स बना लिए हैं बहुत ज़्यादा, और हमारे लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे पास ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। ये हमारा जो जोन है ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। इतने सारे रेजिस्टेंस होने के बावजूद भी अगर हम लोग ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये का ये जो लेवल आप देख रहे हो, यहाँ पर ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये का ये लेवल है, अगर हम लोग इसके ऊपर क्लोजिंग दे देते हैं, अब एक चीज़ ध्यान रखना, इसके ऊपर अगर हम लोग क्लोजिंग दे देते हैं, मैं क्लियर यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, नहीं तो आप लोग बहुत पहले एंट्री बना लेते हो। इसके ऊपर अगर हम लोग का डेली डेली टाइम फ्रेम के कैंडल की क्लोज देखने को मिलता है, डेली टाइम फ्रेम के कैंडल का क्लोज देखने को मिलता है, तब आप क्या कर सकते हो, उस कैंडल का हाई ब्रेक होने पे, उस कैंडल का हाई ब्रेक होने पर एंट्री बना सकते हो। हाई ब्रेक होने पर, जैसे ही उसका हाई ब्रेक होता है आप उसी समय इस स्टॉक के अंदर एंट्री बना सकते हो। अब ये चीज़ आपको कैसे समझनी है थोड़े सिंपल वर्ड्स में समझाता हूँ। सपोज स्टॉक के अंदर आपने जो प्राइस देखा वो इस तरह का कैंडल कहीं फॉर्म हुआ, और इस स्टॉक के अंदर जो आपने हाई देखा वो कहीं कहीं देखा आपने बारह सौ रुपये का। अब कैंडल क्लोज आपने देख लिया ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये के ऊपर हो चुका है ऑलरेडी। तो आपको क्या करना है कि अगर स्टॉक का प्राइस नेक्स्ट डे इस बारह सौ रुपये के लेवल को ब्रेक कर देता है, तब आपको यहाँ पर क्या करना है, बाइंग पोजीशन बनाना है। आपको यहाँ पर क्या करना है, बाइंग पोजीशन बनाना है। या अगर आप इवन एवरेज के बारे में भी प्लान कर रहे हो तो यहाँ से आपको एवरेज करना स्टार्ट कर देना है।
अब अगर आप यहाँ पर बाइंग पोजीशन बनाते हो तो आपके लिए स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, एक और इंपॉर्टेंट बात है। उसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है कि नीचे से हमारी एक ट्रेंड लाइन फॉलो हो रही है और ये ट्रेंड लाइन कहीं ना कहीं इस लेवल तक पहुंच चुकी होगी जब आप इस लेवल को क्रॉस करोगे। मतलब बारह सौ रुपये का आपका ये जो लेवल यहाँ दिख रहा है, आप जैसे इसको क्रॉस करोगे आपकी ट्रेंड लाइन ऑलमोस्ट ग्यारह सौ सैंतीस रुपये के पास में पहुंच चुकी होगी। तो जिनका भी स्विंग के पर्पज से एंट्री होगा उनको एक चीज़ ये ध्यान रखना है कि स्विंग के पर्पज से अगर आपने एंट्री ले ली है बारह सौ रुपये के आसपास में तो आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो होना चाहिए 1137 या 35 के आसपास का। इसमें आप एक दो रुपये का बफर डाल सकते हो, लेकिन अगर आपने एंट्री बना ली है, मतलब बाइंग पोजीशन जो इनिशिएट कर दी है वो किसके ऊपर बनाई है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर 1175 के ऊपर, 1175 के अबव में आपने एंट्री बनानी है, तभी आपको इस स्टॉक के अंदर बहुत कम समय के अंदर मैं आपको टारगेट बता रहा हूं और टारगेट सुनोगे तो हैरान रह जाओगे। टारगेट ये जान करके चलो कि इस स्टॉक में बहुत ज़बरदस्त आपको with in five to six months देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इसके अंदर आपको क्या फाइंड करना है, ब्रेकआउट। जब तक आपको ब्रेकआउट देखने को नहीं मिलेगा आपको इस स्टॉक के अंदर अच्छी खासी तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है, थ्री टू फाइव ईयर का व्यू बहुत आराम से बनाया जा सकता है। लेकिन अब टारगेट की बात करूं तो इस स्टॉक के अंदर हमारा पहला टारगेट करीब करीब बारह सौ नब्बे, ट्वेल्व नाइन्टी टू रुपीज़ का फर्स्ट टारगेट है। सेकंड टारगेट हमारा थर्टीन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का है, तेरह सौ पचहत्तर रुपये का। और थर्ड टारगेट हमारा शॉर्ट टर्म का इस स्टॉक के अंदर पंद्रह सौ पच्चीस रुपये का है, फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव का। ये शॉर्ट टर्म के टारगेट है। वहीं दोस्तों अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है इस स्टॉक के अंदर तो लॉन्ग टर्म के टारगेट्स भी लिख दे रहा हूँ। ये टारगेट स्विंग के पर्पज से भी आप प्ले कर सकते हो। लॉन्ग टर्म की बात करें तो इस स्टॉक के अंदर हम लोग एक साल के एंड, मतलब एक साल के बाद करीब करीब 1650 का टारगेट एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। और इसके बाद अगर आपका थोड़ा और लंबे समय का व्यू है तो ये स्टॉक हम लोग को चौबीस सौ रुपये से लेकर के पच्चीस सौ रुपये के अंदर ट्रेड करते हुए देखने को मिल सकता है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि इस स्टॉक के अंदर बोनस और स्प्लिट जैसी कोई भी न्यूज़ आती है तो सबसे पहले आपको BEST IN MARKET चैनल पर ही देखने को मिलेगी। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अगर आपने नहीं किया है तो। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना है। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।